नमस्कार साथियों, आज है चार सितंबर 2023। आज की पहली पाली का पेपर ssc mts का सफलतापूर्वक संपन्न हो चुका है और अगर आपका भी पेपर आगे की शिफ्टों में लगा हुआ है तो आप सभी के लिए आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। आप लोग अंत तक जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं, बताते हैं आपको एक एक करके सभी क्वेश्चनों के सटीक उत्तर। दोस्तों अगर आपको भी इन सभी क्वेश्चनों के आंसर आते हैं तो आप लोग कमेंट सेक्शन में आंसर कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन है आप सभी के सामने, हमारे देश में राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो आपको बता दें इसका सही उत्तर था गाजियाबाद। हमारे देश में राष्ट्रीय जैविक खेती केंद्र जो है गाजियाबाद में स्थित है। गाजियाबाद यहाँ पे राइट आंसर था, सही उत्तर था। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज संविधान के किस सूची में आता है? तो ये राज्यों की सूची में आता है, राज्य यहाँ पे राइट आंसर था। किस कारण हीरे में चमक पाई जाती है या किस कारण हीरे जो है चमकते हैं? तो प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण हीरे जो है चमकते हुए दिखाई पड़ते हैं। राइट आंसर हो जाएगा प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन। अगला क्वेश्चन है, स्वप्रेरकत्व की इकाई क्या होती है? स्वप्रेरकत्व का मात्रक पूछा गया है, तो यहाँ पे इसका सही उत्तर था हेनरी। हेनरी जो है स्वप्रेरकत्व का मात्रक होता है, इकाई होती है। राइट आंसर हो जाएगा हेनरी, यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। मृदु साबुन के नमूने में क्या होता है? तो मृदु साबुन, जितने भी साबुन होते हैं लगभग सभी में पोटेशियम पाया जाता है। तो यहाँ पे पोटेशियम अगर आपने सही लगाया तो यहाँ पे सही उत्तर है। किस अनुच्छेद में जीवन की रक्षा, व्यक्तित्व स्वतंत्रता का प्रावधान है? तो अनुच्छेद 21 में जो है जीवन की रक्षा और व्यक्तित्व स्वतंत्रता का प्रावधान दिया गया है। अनुच्छेद 21 काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और पहले भी कई बार एग्जामों में पूछा जा चुका है। जितने भी छात्र हैं आप लोगों को बता दें, चौदह अनुच्छेद चौदह से लेकर तीस तक वेरी इंपॉर्टेंट है। इनके बीच पे लगभग बार बार क्वेश्चन जो है पूछे जाते आ रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का जनक किसे कहा जाता है? तो आपको बता दें भीमराव अंबेडकर। भीमराव अंबेडकर जो है भारतीय संविधान के जनक कहे जाते हैं। भीमराव अंबेडकर यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हमारे संविधान में मुख्य रूप से कितने अनुच्छेद हैं? तो 395 यहाँ पे सही उत्तर था, राइट आंसर था 395। हमारे देश में संघीय कार्यपालिका का प्रमुख कौन होता है? तो राष्ट्रपति हमारे देश में संघीय कार्यपालिका के प्रमुख कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन है, संघीय मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री संघीय मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष होता है। अगला क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, हार्ट अटैक किस कारण से होता है? तो हृदय में खून की आपूर्ति की कमी के कारण हार्ट अटैक होता है। राइट आंसर हो जाएगा हृदय में खून की आपूर्ति की कमी के कारण। अगला क्वेश्चन है, हमारे शरीर में रक्त का पीएच कैसा होता है? तो हमारे शरीर में रक्त का जो पीएच होता है ये कम क्षारीय होता है। कैसा होता है? कम क्षारीय। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा कम क्षारीय, इसका सही उत्तर हो जाएगा। रुबेला वायरस का क्या कारण है? तो आपको बता दें रुबेला वायरस का जो कारण है वो है खसरा। खसरा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। रुबेला वायरस का मुख्य कारण खसरा बताया जाता है। अगला क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण, कई बार पूछा जा चुका, विंडो साउंड फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है? तो डॉट डब्ल्यू ए वी इसका सही उत्तर था, राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन है वेल्थ ऑफ नेशन किताब को किसके द्वारा लिखा गया है? तो एडम स्मिथ, एडम स्मिथ ने जो है वेल्थ ऑफ नेशन किताब को लिखा था। सही उत्तर हो जाएगा एडम स्मिथ, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आ पैसेज टू इंडिया किताब किसने लिखी है? तो आपको बता दें E M Forster, E M Forster ने जो है आ पैसेज टू इंडिया जो किताब है वो लिखी है। ई एम फोस्टर यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ई एम फोस्टर। कौन सी धातु जीवाणु रोधी होती है? तो आपको बता दें तांबा जो होती है कॉपर, ये जीवाणु रोधी एक धातु है। सही उत्तर हो जाएगा तांबा यानी कि कॉपर, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। सोडियम को कहाँ पर रखा जाता है? तो आपको बता दें सोडियम को जो है मिट्टी के तेल में रखा जाता है। सही उत्तर हो जाएगा मिट्टी का तेल, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। सोडियम को मिट्टी के तेल में रखा जाता है, मिट्टी का तेल यहाँ पे सही उत्तर था, राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन है किसे प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाया जाता है? तो आपको बता दें जिप्सम से जो है प्लास्टर ऑफ पेरिस बनाया जाता है, पीओपी प्लास्टर ऑफ पेरिस जो है जिप्सम से बनाया जाता है। सही उत्तर हो जाएगा जिप्सम, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। कीट और पक्षियों के जो पंख होते हैं वो कैसे होते हैं? तो समवृत्त आकारी, समवृत्त आकारी जो है कीट और पक्षियों के पंख समवृत्त आकारी होते हैं। अगला क्वेश्चन है अल्टा विस्टा क्या है? तो ये एक प्रकार का सर्च इंजन है, सर्च इंजन यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा। ईमेल का जनक किसे कहा जाता है? तो रे टॉमलिंसन को ईमेल का जनक कहा जाता है। सही उत्तर हो जाएगा रे टॉमलिंसन, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। एकलव्य पुरस्कार कौन सा राज्य देता है? तो मध्य प्रदेश सरकार जो है एकलव्य पुरस्कार देती है। सही उत्तर हो जाएगा मध्य प्रदेश सरकार, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा मध्य प्रदेश सरकार। बटरफ्लाई स्ट्रोक शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? तो आपको बता दें इसका सही उत्तर हो जाएगा तैराकी में। बटरफ्लाई स्ट्रोक शब्द का जो प्रयोग है वो तैराकी में, स्विमिंग में किया जाता है। सही उत्तर हो जाएगा तैराकी, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। द फ्लाइंग सिख के नाम से कौन सा खिलाड़ी काफ़ी ज़्यादा फेमस है? तो मिल्खा सिंह जो है द फ्लाइंग सिख के नाम से काफ़ी ज़्यादा फेमस जो है एक एथलीट है। यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा मिल्खा सिंह, मिल्खा सिंह यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। जितने भी आपको प्रश्न बताए जा रहे हैं सभी आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएंगे। जाके टेलीग्राम पर सर्च करिए Sarkari Job With Abhay, सरकारी जॉब जैसे ही आप लोग सर्च करेंगे Sarkari Job With Abhay, आपको वहाँ पर टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना। अभी तक उस पर 9000 से ज़्यादा छात्र जुड़ चुके हैं और वहाँ पर आपको जीके, जीएस, करंट अफेयर की पीडीएफ और नोट्स अवेलेबल कराए जा चुके हैं, तो आप लोग उससे पढ़कर जितने भी क्वेश्चन हैं सभी को आंसर कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है हरियाणा हरिकेन के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो हरियाणा हरिकेन के नाम से जो है कपिल देव जाने जाते हैं। कपिल देव यहाँ पे सही उत्तर था, राइट आंसर था हरियाणा हरिकेन के नाम से कपिल देव को जाना जाता है। कपिल देव यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है किस राज्य में सबसे ज़्यादा विधानसभा के सदस्य हैं? किस राज्य में सबसे ज़्यादा विधानसभा के सदस्य हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश यहाँ पे सही उत्तर था, राइट आंसर था उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन था हमारे देश के संविधान का संरक्षक किसे माना जाता है? तो हमारे देश के संविधान का जो संरक्षक है वो सर्वोच्च न्यायालय को माना जाता है। सर्वोच्च न्यायालय यहाँ पे राइट आंसर था, सही उत्तर हो जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय को हमारे देश के संविधान का संरक्षक माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, पत्तियों के वाष्पीकरण को विज्ञान की भाषा में क्या कहते हैं? तो इसको बोलते हैं ट्रांसपिरेशन। ट्रांसपिरेशन बोलते हैं पत्तियों के वाष्पीकरण को विज्ञान की भाषा में ट्रांसपिरेशन बोला जाता है। सही उत्तर हो जाएगा ट्रांसपिरेशन। अगला क्वेश्चन है, जितने भी क्वेश्चन कराए जा रहे हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बोला था ए प्लस बी बराबर बारह है, ए माइनस बी बराबर दिया है पाँच, तो A square plus B square का मान ज्ञात करो। तो समीकरण एक और दो को जोड़ के सबसे पहले हम लोग ए का मान निकाल देते, टू ए बराबर हो जाता बारह और पाँच कितना होता है सत्रह हो जाता है। तो ए बराबर आपका आ जाता सत्रह बटे दो, सत्रह बटे दो आ जाता। अब ए का मान हम लोग जो है बी में रख, समीकरण एक में रख देते हैं, तो सत्रह बटे।